बापू बेटे की राजनीती को चमकाने का अब दलीत मोहरा नहीं बनेंगे वो देख रहा है कि पैस कैसे भाजपा सबको अवसर दे रही है हमारे मुख्यमंत्री सैनी जी बड़ी विनम्रता के साथ सबको साथ लेकर चल रहे हैं साथियों कॉंग्रिस ने साट साल सत्तर साल तक देश पर राज किया इतना मौका मिलने पर भी कॉंग्रिस ने देश के लोगों को तरसा कर रखा सडक बिजली पानी सौचालय पक्के घर एक बहुत बड़ी आबादी मूल सुविदाओं से बंचित थी कॉंग्रिस के ब्रस्टाचार का हाल ये था कि एक रुपिया अगर दिल्ली से निकलता था तो गरीब के घर तक जाते जाते पंदरा पैसा हो जाता था देश पूछ रहा है ये वो कौन सा पंजा था जो एक रुपियों को गिस गिस करके पंदरा पैसा बना देता था गरीबों के हग को लूटने वाले गरीबी हटाने का नारा देते थे कॉंग्रेस ने देश के लिए जरूरी हर विशय को उलजाए रखा वो उलजाने में एक्सपर्ट रहे हैं कॉंग्रेस ने आयोध्या में राम मंदिल नहीं बनने दिया कॉंग्रेस ने जम्मू कश्मीर में बाबा साब आम बेड करका संविधान पूरी तरह से लागू नहीं होने दिया उसने हमारी बेहनों को संसद और विजान समय में आरक्षन से बन्चीत रखा उसने हमारी मुस्लिम बेहनों को तीन तलाकी समस्या में उलजाए रखा यानि कॉंग्रेस ने देश की देश वास्यों की समस्याओं का समाजान नहीं किया बलकि अपने बेटे बेटी अपना परिवार उसको स्थापित करने में ही पूरी की पूरी शक्ति लगा दी